इतनी जल्दी वक्त कर गया, पता ही ने चला, है ना? हाँ समिधा, प्यार में ऐसा ही होता है, वक्त कैसे बिज जाता है, कुछ पता ही ने चलता है पता है, मैंने सोच लिया है, शादे वाले दिन में हम दोनों सेम ही कलर की कपड़े पहनेंगे मैं मरून और क्रीम कलर का लेंगा पहनूंगी और तुम क्रीम और मरून कलर की शिर्वानी हाँ, बिल्कूल स्कूल ड्रेस जैसा लगेगा, है ना? तुम भी ना, हर बात का मजाग बना देते हो, जाओ, अभी, सेम कलर पहनना, कैंसल लेकिन मैं तो मरूल और क्रीम कलर का ही लेंगा पैनूँगी लेकिन मेरी ड्रेस तुम ही पसंद करो संजी सची क्या हो समीदा? मेरे पेरों के नीचे एक बड़ी सी मचली फजी हुई थी कोट है किसी का यार इसके स्लीव कैसे भटी हुई है पढ़ने के ले बबाबा सार्क मचली खा गई है इस आपने को हाँ अच्छा कुछ है यहां पर एसी भी प्रद्यूमन क्या मस खुच्बू आरिये ना सर हाँ बड़ीया खुच्बू आरिये क्या बूलतु सर कुछ खाले है है ना हाँ मेरी मॉम कहती है जादा टाइम खाली पेट होगे तो आइसेड़िटी हो जाएगी अच्छा हम लोग सियाटी से हैं क्या बात है सर जराई किये स्केचिस देखिए इसमें से कोई आदमिया आपके काम करता है रेस्टांड में नई सर जरा द्यान से देख लो कल जो मॉल में ब्लास्ट हुआ है इन ही लोग कहात है उसमें नई सर इन्वें से कोई भी मेरे स्टाफ का नहीं है अब जो आदमी गाडी पे था वो आपके रेस्टांड के युनिफार्म पहने वे था क्या ओ मैं गॉट पर ये कैसे हो सकता है सर ये तो आपको बताना पड़ेगा आप लोग चाहें तो मेरे पूरे इंप्लॉईज को चेक कर सकते हैं इससे जादा और में क्या कहूंगा सर हो सकता है यहां के किसी स्टाफ ने किसी भार वाले को युनिफार्म दे दिया हो नहीं नहीं मैडम एक्चुली काम खतम होने के बाद हम सारी युनिफार्म्स रख लेते हैं अरे कोई स्टाफ वाला चुबा की ले गया होगा सर हम काम खतम होने के बाद एक एक चीज़ चम्मच, ग्लास, प्लेट, सब गिनके और चेक करके रख लेते हैं यह देखो, इन चारों उसे की जो को पहचानते हो? सर, यह तीनों का तो पता नहीं, लेकिन मैं इस अनूप को जानता हूँ सर. अनूप ना मैं सर, कहाँ पे यह? साब, अभी कपड़े की डिलेवरी लेके गया है, बस आता ही होगा. ठीक है, हम उसका इंतिजार करते हैं. लेकिन सर, यह तो बताएए कि अनूप ने किया क्या है? क्या किया है, सुनोगे तो हिल जाओगे, समझे? कल जो मॉल में ब्लास हुआ तो इन इन इचारों ने किया था. ए भगवान, तभी कल अनूप काम पे नहीं आया था. जब आज मैंने पूछा, तो कहें लगा, कि उसके दोस्त की तवित खराब हो गई है. उसे वो हॉस्पिटल लिखे गया था. काम पे रखते वक्त, वरकर्स का बैग्राउंड ने चेक करते तो. नहीं सर, लेकिन आगे से रखूँगा सर. आगे से क्यों? आप से. अनुक, जी, वारे वागी दीन साथी का है? कौन साथी, सर? फट! मौल, क्यो रखा था मौल में बॉम? सर, मैं सच कह रहा हूँ, सर. सर, सर, हमने कोई बॉम नहीं रखा था, सर. लगता है जो खुराग दिया, उसे पेट नहीं भरा. सरचन, चारो कोलता लटकाओ, अब माना मत करो इंगे. सर, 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 पले बारे बात से लिजे, फिर आपी जो मर्जी कर लेना, सर. सर, हम भी अज़ूर है, सर. सर, हमें नहीं पता तो, सूटकेस, ब बाहुम है, सर. सर, हमें तो ये, सर. अनुप ने कहा था, कि उस सूटकेस को मौल में रखना है, सर. और इसके लिए इसने आफे 10,000 रुपे भी दिया, सर. सर, मुझे भी नहीं पता था, सर, उन सूटकेस बे बहुत बहुत बैसर. मुझे किसी ने बोला था, उस सूटकेस मौल में रख दे ना, कोई आकर ले जाएगा. किसने गाता था तुमसे, हा, नकुल ले. सर, मैं किसी नकुल को नहीं जाता, सर. मुझे किसी अजनभी आजमी ने कॉल किया था, और कहा था, कि वो मुझे से मिलना चाहता है. तिर वो तुमसे मिलने आया? जी हाँ, सर, वो आया मिलने. कहां मिला वो तुमसे? सर, उससे मुझे कॉल करके लॉंडरी शॉप के बाहर बुलाया, और सर एक बैग दिया, बोला, ये तुम्हारे काम का हिनाब है, और बोला, आपने जैसे दो, तीर लोग और जमार करते हैं. ये पताता है, तो बहुता है. शचिंग, एक काम करो, उस लॉंडरी शॉप के आसफास कितने CCTV कामरा से वो देखो, और फुटेज मंगा हूँ. जल बैटा, जल्दिकार, जल्दिकार, आज का स्पेशल मोज, चलाओ, सलाम सब, बताई हैं सब, क्या काएंगे, ये बढ़ा देखिए सब, बहुत बड़ी आ है, एक बड़ा कम बचा है, जिसे मुझे आज ही खतम करना है, हम तयारे बॉस, आप सिर्फ इशारा कर देना, मेरे लिए बोट रिड़ी रखना है, क्योंकि मुझे आज शाम को यहां से निकलना है, मेरी नाव लेके गेते हो लोग, लेकिन सार्फ मचली, उनके साथ साथ मेरी नाव भी निकल गई, क्या बगवास कर रहा है, है, तुछ हता पता है नहीं, जो मुमिया है बोल दिया, साहे, पोट के हालो तो देखिए, अगर बज गवेंगे न, तो ये वाला हाथ उनका नाव लेकर गए थे न, तो जाने से पहले कुछ का आता हो लोग ने तुम से, नहीं साब, तुम क्यों नहीं गए अपनी नाव के साथ, मुझे मना कर दिया, मुझे नहीं लेकि गए, इसी पिसाब का फोन भी पी नोड रिचिबल आ रहा है, याद लेता है उनके साथ, नही ठीक है, बेड़ी, इसको लेकर जाओ, इसको लेकर जाओ, इसको लेकर जाओ, इसको लड़की का, इसको लेकर जाओ, इसको लेकर जाओ, इसको लड़की का, इसको लेकर जाओ, इसको लड़की का, इसको लड़की का, इसको लड़की का, इसको लड़की का, इसको लड़की ते उसमें 50,000 रुपे थे वो शादी का वो कार्ड वाले लिफाफा होता है, सर? उसके अंदर पैसे थे सर शादी के कार्ड के लिफाफे में पैसे देने का क्या मतलब? मतलब यह कि मुझ्रिम कोई नपई ब्योकुफी जरूर करता है कहा है वो लिफाफा? इससब के पीछे उस नगल का ही हाथ होगा एक बार वो हाथ लग जाए, सारे राज़ अपने आप खुल जाएंगे. यह रावो कार्ड, जो नो उपने हमें बताया था. वैसे बिल्कुल वैसे के वैसे बड़े इसे? किसी पटोरा का नाम लिखा है. हो सकता है अनुक को यह पैसे इस पटोरा नहीं दिया हूँ. लेकिन सार, इस पर इसका अड्रेस तो नहीं है. हम इस तक पहुचेंगे कैसे? हुचेंगे पुर्वी. शादी वाले घर का अड्रेस है ना? अगर उन्होंने पटोरा का इन्वाइट किया है तो पटोरा को जानते भी होंगे. अरे रे भाई साब बहन जी, अब रोने से क्या फाइदा है? मैंने तो आप लोगों से पहले ही कहा था कि उस घर में आप लड़की का रिष्टा मत कीजिए. लेकिन, लेकिन आप लोगोंने मेरी बात मानी, नहीं मानी ना? देख लिया ना? देख लिया ना कि लड़के वालोंने क्या किया? हाँ कम्मों, हमने तुभारी बात पे गौर नहीं किया था, बहुत बड़ी गल्दी हो फियार से. अरे भाबी जी, घबराने से कुछ नहीं होगा. आप चिंता मत कीजिए, वो मेरी चाची की बेटी की बेटे का पोता है. अगर आप कहेंगी न, तो मैं उससे इसकी शादी की बात करूँगी. चट मंगनी और पट ब्या. बस चाची जी, मैं तो महाँ शादी बिल्कुल नहीं करूँगी, जा आपने रिस्ता तया किया हो. देख रहे हैं न, भाई साब, हम जिसे पसंद करते हैं, इसे वो पसंद नहीं है. और जिसे ये पसंद करती है, वो लड़का इसे छोड़कर इसकी सहेली के साथ बाग गया कम्मो, तुम बो लालो उन्हें, दो ही दिन में इसकी शादी कर दी जाएगी. सुनिये. हाजी? हम लोग CID से हैं. CID से? हाँ, बोले सर, क्या बात है? हम एक आदमी के बारे में पूछताच करनी है. इसके बारे? इसके बारे में. अठाटा? सर, ये तो हो, कम्मो, ये तो हो. सर, ये मेरे चाची की बेटी के बेटे के फ्रेंड का वो चचेरा भाई है, सर. लेकिन आप लोग इसके बारे में क्यों पूछ रहे हैं, सर? कल मॉल में जो बॉम ब्लास्ट हुआ है, उसमें शादिस का भी आत है. देखा बापा आपने, चाची जिसने मेरे शादी कर आ रह दोस्ते, दोस्त ऐसा है तो, वो कैसा होगा? क्या बात है, क्या होगा? सर, एक्चुली इसकी शादी तूट गई है, इसलिए वो अपसेट है. हाँ, एक मिटे, बोटो देखे, ये बताई है, ये है पाटोरा? नहीं सर, हाँ. क्या हाँ, हाँ या नहीं? ये, सर, यही है पाटोरा. हमें इसका आड्रेस यही है. मैं अभी लेके आती हूं, सर. प्रीज. दियान रखो, अबजीद. नजर रखना किसी पर भरोसा मत करना. क्या हो, सर? सर, इस नंबर पर फोन लगा? हलो? हलो? उन दो उठा है लेकिन कोई बात नहीं कर रहा है? असपस कुछ आवाज. पानी की आवाज है, सर. पानी की आवाज है. हलो? कर दो. कट रहे. मैं जल्दी वापस आजाओंगा, तुम लोग जिनता मत करो. तब, एसीप साब मेसेज बेज रहे. सर, अगर कुछ प्रोब्लम है, तो एसीप साब फोन क्यों नहीं कर रहे? अमसे बात क्यों नहीं कर रहे? तो समझ में नहीं रहाए है. सर, ये लिजे, ये है पटूरा का अड्रिस. बेबी, सौरी बोला ना? आज में तुम्हें योग गिफ्ट करी देता हूँ. तुम्हारी कसम? मत काओ ये मेरी जूटे कसम? दस बाह मेरी जूटे कसम खाचुके हो. और अब भी तक तुम्हें वो नेकलेस लाके नहीं दिया. बेबी, थूख दो ये गुस्सा. आज में तुम्हें गिफ्ट करी देता हूँ नेकलेस. पक्का? हाँ. पुझे नेकलेस लाके दोगे? आज ही. अच्छा वाला. क्या? क्यों कूद रहा है? हाँ? कहां बाग रहा है? कौन ही लोग पठोरा? C.I.D. जानती हूँ कौन है ये? हाँ, पठोरा. और काम क्या करता ये, मालूब है? खुद का बिजन्स है. मुझरे में ये. कल मॉल में इसी ने बॉम ब्लास किया था. बेबी! बेबी माचा बेबी! अवे बेबी के पापा, मॉल के उड़ाया तुने? सर, मैंने कुछ नहीं किया सर, मैं बेकर सुरू हूँ सर. चाप! जिस तरह मॉल उड़ाया ने तुने? तेरे घर के साथ तुझे भी उड़ा दूगा यहीं पे. सर, गाड़ी में 8-10 बाउम पड़े हैं. अगर आप कहें तो ले जाके उड़ा दूँ इसे? अरे, निकिल अप उच्णिकी क्या जरू होते? जब बाउम मॉल में फट सकता है, तो यहां तो फट ही सकता है. उड़ा, उड़ा दे सुरू. नहीं, सर, सर, मैं बटा दे, मैं बटा दूँ, सर. मीता की कहने पे मैंने वो बाउम रखवाय था. सब बहुत लंबी चेन है इनके. यह मीता कौन है? सर, मैं उसके लिए बहुत सारे उल्टे सिधे काम करता था. लेकिन मैं जानता कुछ नहीं उसके बारे में, सर. यह है मीता? नहीं, नहीं सर, यह नहीं है. इसे तो जानते होगे ना? ना कुल नाम है इसका. नहीं. कहां मिलेगी मीता? सर, मैं उसे मिलने के लिए शियो साकर बिल्डिंग के पार्किंग लॉट में जाता था. वो कहां रहती है, मैं नहीं जानता हूँ. शियो सारा. सर, यही वो बिल्डिंग है. जहां पे पटो रहा, मीता को मिलने आता था. वाच्मेन से पूछते हैं. अरे वाच्मेन, सुनो जरा. यह मीता इसी बिल्डिंग में रहती है क्या? साब, मैं कुछ नहीं बता सकता, साब. मुझे मना किया गया है कि बाहर के लोगों को यहां सोसाइटी के लोगों के बात ना बताई जाए. ओ. लेकिन यहार तुमने तो बता दिया कि मीता मेडम इस बिल्डिंग में रहती हैं. अब यह भी बता दो कि कौन से फ्लोर पे रहती हैं. साब, मैंने बोला ना, मुझे मना किया गया है. देखो, सी आइडी को तो बताना ही पड़ेगा ना. सी आइडी? साब, आप लोग सी आइडी से हो. सलाम साब. साब, क्या है कि सी आइडी से हो तो बताना ही पड़ेगा साब. साब, मीता मेडम पांचवे फ्लोर पर रहती है. अच्छे साब, आदमी को देखो. इसे यहां कहीं देखा है तुमने? साब, इसे कौन नहीं पहचानता. साब, एक नंबर का खडूस आदमी है, खडूस. अक्सर दो-चार दिन पर यह मीता मेडम से मिलने आता है, साब. अच्छा, ठीक है. हम भी मिल लेते हैं मीता मेडम से. साब, मीता मेडम घर पर नहीं है, साब. वो कहां गई होंगी, कुछ बता सकते हूं? साब, वो क्या है कि डेली दो-तीन घंटे के लिए मीता मेडम बाहर जाती है. एक मिनट, साब. साब, इस वक्त तो आ जाती थी वो. अच्छा, देखो. जी. हम वहां सामने गाड़ी में बैटे होगा. जी, साब. मेटा मेटा मेने तो इशारा कर दो. जी, साब जी. हालो? क्या? चीके. ने ने देखते हैं कहा जाती है क्या बतर नकुल से मिलने जा रही है ने इतना पास नहीं सचिन तोड़ा पीछे रखो तोड़ी जिसके लिए में अंदर जा रही है वहां के रास्ता नहीं सिर्फ समंदर है समंदर है या नहीं लेकिन नकुल हो सकता है वहां पे दो जाता दो आँ रखता है अल्मीदी कार अल्मीदी कार, तैब कौन है तुम है? चंदू नकुल कहा है और इसे एक गन क्यों दी? Thank God, thank God आप लोगों ने मुझे पकड़ लिया मैं बच गई क्या कहते है तुम है? मुझे अरस करके आप लोगों ने बहुत कुछ कलत होने इसे बचा लिया अगर आप मुझे अरस ने करते हैं तो मैं फिर कोई जुर्म कर बैठती है अच्छा? हाँ, sir मैं सही क्या रही हूँ मैं बहुत मजबूर थी ना कोई ना कोई बहुत का दर्नाग है और मिरमस कोई कोई रास्ता नहीं था अगली गई तो ड्रामा कर रहे लगी यह मैं मैं ड्रामा नहीं कर रही मैं जूट नहीं बोल रही हूँ, sir मैं क्या गंटी मुझे मुझे नकुल ने दंकी दी कि अगर मैंने उसको साथ नहीं दिया तो हो मेरे पापा को मार डालेगा यह नकुल तुमारे बारे में इतना कुछ कैसे जानताए मुझे रहीं पता मैं भी हःानो यह लड़की तुमारे साथ काम करती है मैसे नहीं जानती अब यह नकुल कहा मिलेगा कोई भी नहीं जानता, वो हमेज़ा अपना नंबर और अपना ठिकाना बदलता रहता है किसी को नहीं बना कि वो अभी कहा होगा, क्या कर रहा होगा, क्या करेगा और शंदू, ये गन किसके लिए लेके जा रहते है तू, हाँ सर, एक सुनसान फैक्टरी में मुझे किसी को मारने के लिए का रहता है लोकुल में ठीक है, एक गन लेके जाओ और मार दो उसको, निकलो इत्ते हैं, कहां जा रहा है और इसको मारते हैं पर से, ACP साब को मेंसेज है अब जीट किसी पे भरोसा मत करना है बहुत बड़ा चाल पिछा हुए है, कुछ बड़ा होने वाला है, खदरनाख ACP साब जाते क्या है रहे कहां पे जाना कहा है सीरे चलते रहो है, बताओ गे नहीं कहां जाना है, तो कहां लेके जाओंगो तुम्हे बोल दिया ना चुप चाप चलते जाना है, कौन है तू, हाँ दोख्या भी कानगीच लगा के सब अकल ठीकाने हो जाएगी बता जल्दी कहां जाना है एसे भी प्रद्जिमन हूँ मैं CID से सर, सर मुझे माप करना सर, पता नहीं था अब जल्दी भगा गाड़ी, जल्दी मेरे पास टाइम नहीं है चलता हूं सर सर, यही बार वो आने वाला है जिसे माने के लिए नकुल ने कहा है सर, इसे जरूर बता हूँगा कि A.C.P. साब कहा है A.C.P. साब के बारे में भी और नकुल के प्लान के बारे में भी सही तो वही नखिये जिसका स्केच बोट वाले ने बनवाया था कर दो साब कर दो कर दो कर दो कर दो बहुन कर दो पने... अानने में तरफ घड़ कराना... बहुन तको बाल सुर्फ कर दोन का पितू घ्मीर शर्फ बाल सुर्फ इन अजो बहुन वह कर दो आप लोग कौल हैं? C.I.D. ACP साफ का है? मैं नहीं जानती. छुट बोल ले यह तम! तुम ACP साफ के साफ थी? एक बोट वाले ने तुमें देखा उनके साफ? हाँ मैं उनके साफ गई थी. लेकिन ACP साफ ने मुझे वापस भेज़िया था. नकुल से मिलने इस समंदर भी वो अकेले ही गए थी. उसके बाद क्या हुआ? मैं नहीं चानती. देखो, नकुल तुम्हें मारना चाहता है. और तुम्हें मारने के लिए उसने चंदु को बेज़े. तुम्हें जो कुछ भी मालूम, सच-सच बता तो. अब मेरा यकीम कीजिए, सर मैं सच कह रही हूँ. मुझे कुछ नहीं पता. मुझे तुम्हें अबस एक प्राइवेट नंबर से फोन आया कि कोई जरूरी बात करने है. और मैं यहां आए. अब तुम समझ गई ना? उस्ते तुम्हें यहां तुम्हें मारने के लिए पलाया था. तकुल का है? क्या प्लान है उसका? कहा का ब्लास करने वाला है? सर मुझे कुछ नहीं पता वो कहां है. लेकिन हाँ, जब हो मुझ से बार में बिलने आया था ना, किसी रोसली पार्क के बारे में बात कर रहा था. रोसली पार्क. आओ, जल्दी आओ, कम ओन सी आडी, मैं तुम लोगों का इंतजार कर रहा हूँ. रोक सकते हैं, तो मुझे रोक लो. मैं देखना चाहता हूँ कि तुम लोग मुझे कैसे रोक सकते हैं. कुछ ने कर पाओगे तुम लोग. तुम लोग कभी नहीं रोक पाओगे ये भूूू। बहुत मजा आ रहा है मुझे तुम सब को भगा कर. अब तो मुझे और भी मजा आएगा. देखते रहना, मैं आगे क्या क्या करता हूँ. पुर्मी, सर्. ते सारी रेजिटेंशल है गए थे, फुरा खाली कराओ. तुम लोग ज़ल्दी से देखो, पॉम को किसर्. एए, सुनो. जी. आसबाच इतने भी सेक्यूटी गाड़ेस अबको एकटा करो जल्दी. जो तक्यां निए. आप … जाइजे ए बैदंगे लिटा मैढ़ी जाएं. जो कि फ Nikki tą युछया दिमavors और मैढार जाएं. गर्षी जड़ी तिमर्डा जाएं. मैढ जोसे लिड़े अपक जाएं जाएं. बाइ! दर्वाजा कोलिए! दर्वाजा कोलिए! दर्वाजा कोलिए! बिल्डिंग में बॉम है! इधर चकरिए! इधर चकरिए! आप इधर! प्लीज मेरी बाद्धियान सुनिये! मैं CID से ओ, एमर्जनसी है! ये फ्लोर खाली केड़े जितने जल्दी उसके! फ्लीज! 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 इतना ही गाणस है! सबको बुला लिया! तुम लोगों की बिल्ली में कोई अजनभी आत्मी तो नहीं गए आज? नहीं साफ! किसी ऐसे आत्मी को देखा, जिस पर शाक हो, कुछ गरबद दिख रहा हूँ? नहीं, ऐसा तो कोई नहीं दे. क्या हुआ? अंदर कहीं भी बॉम नहीं है. मेरे मुस्तरब भी कहीं बॉम नहीं है. नहीं, चली. अभी जी, बॉम का कुछ पता चला? नहीं, अभी तक तो बॉम मेला नहीं है. यहां भी चेकिन चल लेहीं और… सर, तो सारी बिल्डिंग चेक करें, कोई बॉम नहीं. अधर भी चेकिन लेहीं, बॉम मेला सर. अरे उसने ड्रोजली पार्क बूला था. अगर यहां पर बॉम नहीं है, तो उसने बॉम कहा रखा होगा? कहीं उस सामने वाली बिल्डिंग में तो नहीं, जहां कोई नहीं रहता है. लेकिन सर, यह बिल्डिंग तो अंडर कंस्रक्ट्रक्शन है. यहां पर कोई बॉम क्यों रखेगा? अरे बॉम पावर पुलो तो आसपास की बिल्डिंगे उड़ जाती है, उसे तो बॉम रखने के जगह चाहिए थी बस. हाँ भी जी, यही होगा. उसने सोचा होगा कि यहां बॉम रखने से कोई शक नहीं करेगा. पूरी बिल्डिंग चेक करिए, आपलों गुदर देए, जल्दी. आप इदर आए. यह लाई. ट मुदर बन्हाईं कर व चेक बहुत. जकल झाओ से, स्काओ. झाल! झाल! कर दो झाल! स्काओ. सुरेश! सुरेश, सुरेश, पुझाओ! इसको लेकर ज़ल्दी, बटो! सर, कामिया ने तो कहा था कि, काफी बड़ा पॉम है. सर, ये तो छोटा सदमाकत. बस, लगता है ये प्लास सिफ हमारा ध्यान बटकाने के लिए किया गया है. हो सकते हैं. किसी और जगह बड़ा कुछ करने वारा है. पता लगाना पड़ेगा कि नकुल के निशाने पे कौन सी जगह है. कहां चल दिये? मैं आउँ! केसे ये अब तब? बहुत दिनों के बाद, नहीं? चौक गए ना मुझे देखकर. हाँ. चौक तो कह है? मगर आप चौकने की बारी तुम्हारी है. हाहाहा! हाहा! हाहाहा हाहा! हाहाँ आप माय तरह आप सरा था हाँ हमी जी तरह! वह जब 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 क्वेरं झाइ अलगता है सब लग साक में मरना चाहते मेरा तुकावासान होगिया आजाओ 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 बाट। ए रूख रूख जेवन्ती जेवन्ती ठीको तूब ओ-ओ-ओ-ओ क्या हालत बना लिये तुम लोगोंने काश में आप लोगों की मदद कर सकता, लेकिन क्या करूं अभी? चेरी! चेरीश काऊँगे? चेरीश काऊँगे? ना, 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 ना! अभी तो आप लोगों को पेट खानी रखना है यूकि अभी तो बहुत कुछ खाना बागी है मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है सी आडी वालों को तरपते हुए देख अब तो मेरा रास्ता बिलकुल साफ हो गया अब ना, मैं एक खेल केलूँगा बम-बम, बम-बम, बूम रास्ता तो तेरा साफ जरूर होगा लेकिन उपर जाने का तुझे मारे बिन हम लोग मरने वाले ने है यह गल्टी मत करना ACP के दोलारे हो ना तुम दोनो सबसे पहले तुम दोनों जाओगे आप आप जिन्दा हैं इतनी आसानी से नहीं मरता मैं समझे थोके बास बहुत बड़ा धोका दिया तुने मुझे दोके बास के साथ धोका ही होगा ना तुमने भी तो मुझे मारने की कोशिश की थी अच्छा नहीं लगा मुझे जिन्दा देख पर पर आप आप जिन्दा कैसे बचे मैं आपकी हिल्प से पिसले कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि मैं तो मरने वाली हूँ सर नकुल मुझे नहीं छोड़ेगा क्यों? तुम तो उसके लिए काम करती हो सर वो किसी का सगा नहीं है उसका एकी उसूल है पहले काम खतम और काम खतम करने के बाद काम करने वाला आप भी खता न तुमे कुछ होने दूँगा मैं और ना मुझे कुछ होगा वीच समंदर में बुलाया है न उसने मिलने के लिए गुद बाई डाद डाद आपने मुझे गोली मारी मैं बजगे मैंने आपको गोली मारी आप भी बजगे तो तो हिसाब बनाबर हो गया डाद अब फिर भी मुझे मारोगे आप फिर भी मैं तुम्हे मारूंगा क्योकि तुम जिन्दा रहने के लायक ही नहीं हो तुम्हे मरना ही होगा क्यों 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 बस अब और नहीं भागेगा तू डरा पी शाला कीखी गाड़ना तो गोली तेरे सीने में गाड़दूनगा मैं कही नहीं जाम गड़ चाउंगा नहीं कहीं नहीं हुखचा नहीं हिंसे मुझ भर दो, दद. माफ मापवी मांगने का हद तो तुमने उसी वक्त हो दिया जिस वक्त तुमने मुझ पर गोली चलाई थे वो मेरी नादा नहीं ठीड है देवकुद था मैं आप आप आपने बेटे पर कैसी गोली चलाएंगे उसी तरह जैसे और मुझरिमों पर चलाता हूं गोली सिर्फ एक मोका दीजिये डैड मैं ये सारे गलत कम छोड़ दूगा मैं मैं कासम कहता हूं मैं मैं अपने आपको कानून कह वाले कर दूगा सची डैड तुम्हे माप कर दो डैड पाप कर दो डैड माप कर दो डैड माप कर दो डैड आपने क्या सोचा कि मैं आप से माफी मांगूंगा आप से मैं माफी मांगूंगा मैं तो बचने का रास्ता ढूंड रहा था ने हाँ अब तो आप गए डैड एसीबी प्रद्यूमन को गोली सीधे यहां लगेगी कैसा बेटा तो हाँ अब नहीं पिता को मानना चाहता है तू नहीं दया यह मेरा बेटा नकुल नहीं है तो पिर कौन है यह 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 पहरूपया है अभी जी पहरूपया है यह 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 य जो वंडे आई? अँए? मैं हरिया का बेड़ा हूँ? जिने ACP सरने मार डाला था रुक जा हुरिया अरिया रोक अरिया रोक अरिया मत करो ये मुझे मारना इतना असान नहीं ए ACP और मुझे अनाथ कर दिया था सारी जिंदगी में अपने पाप के प्यार के लिए तडपता रहा इसलिए मैंने भी सोचा और ACP सापका बेटा बनकर इनको तडपा तडपा कर मारना चाता था तुमारे पिता को मैंने नहीं मारा उसकी गुनाओं ने उसे मारा है उस कानून ने उसे वो सजा दिया है वो कानून जो हमारी देश और समाग की सुरक्षा के लिए बने है तुमारे बदले की आग ने बहुत सारे मातूम लोगों की जाने ली तुम्हे कानून कभी माफ रही करेगा तुम्हे कड़ी से कड़ी सजा होगी आती होगी तुम्हे बाती आती होगी आती होगी